क्योंकि दौसा की पैचान आज देश भर में कॉंग्रेस के एक मजबूत गड़ के नाम से हो गई है और आप लोगों का श्रेज आता है इसलिए आपकी जिम्मेदारी बढ़ गई है आपका दाई तो बढ़ गया है पूरा देश देख रहा है कि राजिस्थान की जनता की करव होते हैं लेकिन दुख परिशानी कठनाई में सिर्फ अपने सामिल होते हैं और यहां का जो संबंद एस मिट्टी का यहां के लोगों का वो इस जीवन में तो तूटने वाला नहीं है और मैं तो अगले में नहीं तूटने दूँगा आपको वादा कर कर जाता हूं और आज प्रियंका जी हमारे बीच में आई हैं राहुल गानी जी हमारे बीच में याता कर कर गए थे इस छेट के जनता ने हमेशा कॉंग्रेस पार्टी को मदद करी है ताक कर दी है हम लोगों ने बढ़िया काम किया है आपके बीच में जो विकास हुआ है हमारे मंत्री जिले के द किसी का अगर को मन बेद है भी छोटा मूटा मन मूटा उसको भूल जाओ और जैसा Рाहूर गांदी जी बोल रहे हैं नफरत की दुकान में नफरत के बाजार में महब्बत की दुकान खोलनी है अब तो महब्बत की चर्चा कل भी हो गई आज भी हम लोग कर रहे हैं महब्बत आपस में जोड़नी है, सब लोगों को साथ लेकर चलना है, और प्यांका जी, आपके हर बार राजस्तान बराने से, कॉंग्रेस का वोट लगातार बढ़ता जा रहा है, बाजपा के लोग चिंतित हैं, परेशान हैं, घबराए हुए हैं, समझ में नहीं आ रहा किसको कहां पर से किर दें, वो सब लोग जानते हैं, कि इस बार कॉंग्रेस मजबूती से चुनाव लगा रही है, सब एकता से चुनाव लगेंगे, और भाजपा की जूट और पाखंड की राजनीत को समाप्त करने का जो शान आएगा, वो 25 नवंबर को जब वोट पढ़ेंगे, एक एक कॉंग्रेस पार्टी को मिले, ताकि भारी भूमत के साथ राजस्तान में अब इतिहास कायम करें और कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनाएं